खबर है चतिसगड की जहां देर रात से मुसलाधार बारिश हो रही है राज़ानी रायपूर में भी तेज बारिश के कारण पंडरी, प्रोफेसर कलोनी, शाम नगर, मोतिबाग चोंक, नगर निगम, विधायक विश्राम ग्रेश समेथ कई लाको जल भराव हो गया है एक बार फिर नगर निगम के आसपास की नालिया साफ नहीं होने की वज़े से नालियों की गंदगी सडकों पर आ गई है मोतिबाग चोंक सालेम स्कूल के सामने सडकों में पानी भरा हुआ है तेज बारिश की वज़े से पूरा राजधानी जल मगन हो गया है यही हाल विधायक विश्राम ग्रेग का भी है बारिश की वज़े से पूरा विश्राम ग्रेग डूबा हुआ है इतना ही नहीं पूरी गंदगी पानी के साथ अंदर घुज गई है और बाहर पानी में तैर भी रहा है एक तना से देखा जाए तो पूरा जन्जीव अस्त व्यस हो गया है हाला कि मौसम विभाग ने आज भी तेज बारिश का अलर्ट जारी किया है गनेश चतूर्दी का त्योहार चल रहा है ऐसे में अगर आज भी तेज बारिश होती है तो लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है एक ही दिन में बारिश के नगर निगम की पोल खोल कर रख दी है निगम जितनी भी साफ सफाई और नालियों के निकाशी होने के दावा कर ले लेकिन इस बारिश ने सचाई सामने ला दी है एसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर श्लिक कर बेल आइकन को दबाए